The exam wire में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे दिल्ली मुगल साहित्य पुस्तकें और उनके लेखक। सल्तनत साहित्य की तरह ये भी एक निपटारा वीडियो है, इससे बाहर कोई भी प्रश्न नहीं आएगा। UPSC, public service commission, PSC जितने भी हैं अलग अलग राज्य, चाहे एमपीपीएससी हो, चाहे यूपीपीएससी हो, चाहे बीपीएससी हो, ठीक है। इसके अलावा यूजीसी नेट और जितनी भी एक दिवसीय परीक्षाएं हैं उन सब में प्रायः यहाँ से एक से दो प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं, या तो सुमेलित करने के लिए या फिर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। और वीडियो के अंत में हम पुस्तकों की सूची और उनके लेखक पर भी एक नज़र डालेंगे, तो वीडियो का अंत तक देखिएगा और याद रखिएगा, ईमानदारी से किया गया प्रयास आपको सफलता की ओर ले जाता है। तो ईमानदारी से सभी प्रश्नों को ठीक से देखिएगा, समझिएगा। चलिए देखते हैं question number one. Question number one है, पंचतंत्र का यारे दानिश नाम से फारसी अनुवाद किसने किया? ठीक है, पंचतंत्र का अनुवाद हुआ है यारे दानिश नाम से, ठीक है, इसे तो आपको याद रखना ही है, लेकिन किया किसने है? ठीक है, अबुल फजल ने, मौलाना हुसैन फैज़ ने, नकीब खान ने या अब्दुल कादिर बदायूनी ने? तो आपका आंसर है मौलाना हुसैन फैज़ ने, ठीक है, पंचतंत्र का यारे दानिश नाम से अनुवाद किया है, ठीक। इसके अलावा पंचतंत्र का एक अनुवाद अबुल फजल ने भी किया है, ठीक है, उसे भी जान लीजिए, पूछा जा सकता है आपसे। और अबुल फजल ने जो अनुवाद किया है वो किस नाम से किया है? ये तो आपने देखा मौलाना हुसैन फैज़ ने किया है और वो भी यार दानिश नाम से, ठीक है। लेकिन अबुल फजल ने जो अनुवाद किया है वो किया है अनवर अनवर ए सादात, ठीक है, अनवर ए सादात नाम से। कहीं कहीं अनवर ए सादात में सादात की जगह पर सुहेली लिखा होता है, ठीक है, अनवर ए सुहेली, ठीक है, तो एक ही बात है, अनवर ए सादात या अनवर ए सुहेली नाम से पंचतंत्र का अनुवाद किसने किया है? अबुल फजल ने किया है। और वहीं यार दानिश नाम से किसने किया है? फैज़ ने किया है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। वैसे पंचतंत्र पुस्तक जो है हिंदी की है और इसे लिखा किसने है ये भी आपको पता होना चाहिए, तो ये विष्णु शर्मा की पुस्तक है, ठीक है, विष्णु शर्मा, ठीक है। और इस पुस्तक का फारसी अनुवाद आपने देखा, मौलाना हुसैन फैज़ और अबुल फजल ने किया है, किस नाम से किया है ये भी आपने जाना। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, अकबर के आदेश पर महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया? ठीक है, महाभारत का वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। महाभारत का फारसी अनुवाद किया।
फैजी ने, ठीक है, फैजी ने। और आपको ये भी बता दें, फैजी अबुल फजल का ही भाई था, ठीक है, दोनों सगे भाई थे। तो फैजी ने किया है महाभारत का फारसी में अनुवाद, ठीक है, याद रखिएगा। और आपको ये भी बता दें, अकबर ने एक विभाग की स्थापना की थी जिसे अनुवाद विभाग कहा जाता है, ठीक है। अनुवाद विभाग, बहुत सारी पुस्तकें और जो ग्रंथ थे उनका अनुवाद करने के लिए अनुवाद विभाग की स्थापना की थी अकबर ने। और इस अनुवाद विभाग के अध्यक्ष थे फैजी, ठीक है, एक अध्यक्ष थे और एक उपाध्यक्ष थे, ठीक है। इसके तो अध्यक्ष किसको बनाया गया था? फैजी को, ठीक है। और उपाध्यक्ष किसको बनाया गया था? अब्दुल रहीम खान खाना को, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है पॉइंट ये, अब्दुल रहीम खान खाना, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है सुमेलित करना है, ठीक है। इस तरह से प्रश्न प्रायः यूपी पीसीएस में पूछा जाता है, ठीक है। यूपी पीसीएस के अलावा आर ओ आर ओ की परीक्षा में भी पूछा जाता है सुमेलित करने के लिए। तो पहला है मुंतखाब उल तवारिख बदायूनी, तारीख़ अल्फी मुल्ला दाऊद, तारीख़ रशीदी आरिफ कंधारी, तारीख़ अकबरी मिर्ज़ा हैदर दोगलत। तो मुंतखाब उल तवारिख पुस्तक को बदायूनी ने लिखा है, सुमेलित है। तारीख़ अल्फी मुल्ला दाऊद ने लिखा है, ये भी सुमेलित है। तारीख़ रशीदी इसको लिखा है मिर्ज़ा हैदर दोगलत ने, ठीक है, याद रखिएगा। और इसके अलावा तारीख़ अकबरी है, इसको लिखा है आरिफ कंधारी ने, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, रस गंगाधर पुस्तक के लेखक पंडित जगन्नाथ किस मुगल शासक के राजकवि थे? ये प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है। रस गंगाधर पुस्तक, ठीक है, इसके लेखक कौन है? पंडित जगन्नाथ हैं। इस पॉइंट को याद रखिएगा प्रश्न से ही। तो ये किस मुगल शासक के राजकवि थे, ये आपको बताना है। तो आपका आंसर है शाहजहां, ठीक है, शाहजहां के। और पंडित जगन्नाथ की एक पुस्तक और भी है, गंगा लहरी, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा, गंगा लहरी भी पंडित जगन्नाथ ने ही लिखी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अकबर ने निम्नलिखित में से किस एक आचार्य को जगत गुरु की उपाधि दी? ये प्रश्न भी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जगत गुरु की उपाधि, जिनचंद्र सूरी, विजय सूरी, चिंतामणि या सुंदरदास। तो आपका आंसर है हरि विजय सूरी, ठीक है। इसको अकबर ने जगत गुरु की उपाधि दी, ठीक है। याद रखने का तरीका है, जो विजय प्राप्त कर लेता है वो जगत में फेमस हो जाता है, ठीक है। तो विजय को जगत से जोड़ दीजिए, ठीक है। और इसके अलावा जिनचंद्र सूरी जो है, इसको भी अकबर ने एक उपाधि दी थी, ठीक है, युग प्रधान की, इसे भी याद रखिएगा, ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है, युग प्रधान की, ठीक है। जिन चंद्र सूरी, ठीक है, इसको यहाँ इसमें जो चन है, चंद्र है, चंद्र को आप प्रधान से जोड़ सकते हैं, ठीक है, ठीक है, चंद्र प्रधान, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किस लेखक को अकबर ने जरी कलम की उपाधि दी? ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरी कलम, ठीक है। अबुल फजल, मोहम्मद हुसैन फैजी या मौलाना शेरी। तो जरी कलम की उपाधि अकबर ने किसको दी थी? मौलाना मोहम्मद हुसैन को, ठीक है, याद रखिएगा। और ये कश्मीर का शासक था, ठीक है, कश्मीर का शासक था और अकबर का चचेरा भाई था, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। अकबर का चचेरा भाई था मोहम्मद हुसैन, इसी को अकबर ने जरी कलम की उपाधि दी थी, ठीक। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस इतिहासकार ने बाबर को इस्लाम के इतिहास में सबसे आकर्षक व्यक्ति कहा है? किस इतिहासकार ने माना है कि बाबर इतिहास में सबसे आकर्षक व्यक्ति है? आपको बता दें बा, बाबर बहुत ही शक्तिशाली था, अपने बगल में दो व्यक्तियों को दबा करके दौड़ सकता था। अब आप सोच सकते हैं, और छः फुट से भी अधिक लंबा था, ठीक है। तो किस इतिहासकार ने माना है सबसे आकर्षक व्यक्ति? तो आपका आंसर है हैवेल ने, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। तुजुके बाबरी पुस्तक के का अनुवाद अकबर के काल में निम्नलिखित में से किसने किया? तुजुक ए बाबरी, ठीक है, इस पुस्तक का अनुवाद अकबर के काल में किसने किया है? फैजी ने, अबुल फजल ने, गुलबदन बेगम ने या अब्दुल रहीम खान खाना ने? ठीक है, तो आपका आंसर है अब्दुल रहीम खान खाना ने, ठीक है। अकबर के अनुवाद विभाग का ये कौन था? उपाध्यक्ष था, ऊपर अभी चर्चा की, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, अब्दुल रहीम खान खाना। और अकबर ने अब्दुल रहीम खान खाना को अपना पुत्र माना हुआ था, ठीक है, पुत्र माना था, इसे भी याद रखिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? ठीक है, सुमेलित नहीं है, इसे आपको ध्यान देना है। तबकात नासरी, निजामुद्दीन अहमद, बादशाह नामा, अब्दुल हमीद लाहौरी, चहार चमन चंद्रभान, मुंतखाबुल तवारिख, नकी खां, ठीक है। तो तबकात नासरी ये निजामुद्दीन अहमद की पुस्तक है, ये तो सुमेलित है, ठीक है।
पादशाह नामा अब्दुल हमीद लाहौरी ने लिखी है, ये भी सुमेलित है। और चार चमन चंद्रभान ने लिखी है, ये भी सुमेलित है, ठीक है। इसमें दो बार चा चा आया है और इसमें भी चा चा है, ठीक है। इस तरह से याद रख सकते हैं, चार चमन चंद्रभान, ठीक है। मुंतखाब उल तवारिख, तो मुंतखाब उल तवारिख पुस्तक जो है ये नकी खान ने नहीं लिखी है, तो आपका आंसर डी हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए फिर इस पुस्तक को लिखा किसने है, मुंतखाब उल तवारिख, तो इस पुस्तक को लिखा है खफ़ी खान ने, ठीक है, खफ़ी खान है, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। Question number ten very important है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा हितोपदेश का फारसी अनुवाद किया गया? ठीक है, हितोपदेश का फारसी अनुवाद दारा शिकोह, अबुल फजल फैजी या ताजुल माली, ठीक है। तो दारा शिकोह सॉरी अब हितोपदेश का फारसी अनुवाद ये किया है ताजुल माली ने, ठीक है, याद रखिएगा, हितोपदेश का फारसी अनुवाद ताजुल माली के द्वारा हुआ है। और दारा शिकोह को याद रखिएगा संस्कृत ए कलंदर कहा जाता है, ये उपाधि है दारा शिकोह की, संस्कृत ए कलंदर, ठीक है। और लेन पोल ने दारा शिकोह को लघु अकबर कहा है, ठीक है, लघु अकबर किसने कहा है? लेन पोल ने। किसको कहा है? दारा शिकोह को, याद रखिएगा। और इसकी एक अन्य उपाधि है संस्कृत ए कलंदर, ठीक है। और हितोपदेश का फारसी अनुवाद किसने किया है? ताजुल माली ने, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सुमेलित करना है आपको, ठीक है, कोड के माध्यम से उत्तर चयन करना है। आलमगीर नामा, निजामुद्दीन अहमद, तबकात अकबरी, मिर्जा मोहम्मद काजिम, चहार चमन, चंद्रभान, इकबाल नामा, जहांगीरी, मुअत्तद खां, ठीक है। तो आलमगीर नामा इस पुस्तक को लिखा है मिर्जा मोहम्मद काजिम ने, ठीक है। आलमगीर नामा मिर्जा मोहम्मद काजिम की पुस्तक है, ठीक है। और तबकात अकबरी इसको लिखा है निजामुद्दीन अहमद ने, ठीक है। चार चमन या चहार चमन इस पुस्तक के लेखक ऊपर अभी देखा चंद्रभान है। और इकबाल नामा जहांगीरी इसके लेखक हैं मुअत्तद खां, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से किस एक मुगल शासक का काल हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहलाता है? ये तो शायद आप जानते ही होंगे। उदार शासक कौन था? अकबर था, ठीक है। और अनुवाद विभाग की स्थापना किसने की? अकबर ने करवाई। अध्यक्ष कौन थे? ऊपर आपने देखा। उपाध्यक्ष कौन थे? ये भी आपने देखा, ठीक है। और अकबर का शासन काल जो है ये हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहलाता है, ठीक है। और आपको ये भी बता दें जो अकबर का पुत्र था दनियाल, ठीक है, ये हिंदी में कविताएं लिखता था, ठीक है, दनियाल। ठीक, आप समझ सकते हैं हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल क्यों कहलाता है, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा अकबर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, अब्दुल हमीद लाहौरी किस मुगल शासक का राजकीय इतिहासकार था? ठीक है, राजकीय इतिहासकार अब्दुल हमीद लाहौरी, तो आपका आंसर है शाहजहां, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? शाहजहां नामा मोहम्मद ताहिर, तारीख शेरशाही अब्बास खान शरवानी, हुमायूं नामा भीमसेन और ताजुल मासिर हसन निजामी। तो शाहजहां नामा मोहम्मद ताहिर ने लिखा है, ये सुमेलित है, याद रखिएगा। शाहजहां नामा मोहम्मद ताहिर ताहिर की रचना है, तारीख शेरशाही अब्बास खान शरवानी है, ठीक है। इसमें शेर शब्द आया है और यहाँ भी शर शब्द आया है, तो इस तरह से आप समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं, याद रखने का तरीका है। हुमायूं नामा ये सुमेलित नहीं है, तो आपका आंसर यही हो जाएगा। ताजुल मासिर के हसन निजामी है, ठीक है, निजामी है। तो हुमायूं नामा लिखा किसने है ये भी आपको पता चा-, होना चाहिए, यदि भीमसेन ने नहीं लिखा है तो। तो हुमायूं नामा पुस्तक के लेखक हैं गुलबदन बेगम, ठीक है। हुमायूं नामा की रचना किसने की है? गुलबदन बेगम ने, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा खोंदमीर ने, ठीक है, खोंदमीर पॉइंट को ध्यान दीजिएगा। हुमायूं नामा पुस्तक के लेखक हैं दो, ठीक है, एक हैं गुलबदन बेगम और दूसरे हैं खोंदमीर, ठीक है, हुमायूं नामा के, ठीक। और गुलबदन बेगम ने अकबर के काल में हुमायूं नामा का, हुमायूं नामा की रचना की है, ठीक है। और हुमायूं के काल में हुमायूं नामा की रचना किसने की है? खोंदमीर ने की है, इसे याद रखिएगा, ठीक है। तो दो लेखक हैं, गुलबदन बेगम और खोंदमीर, किसके लेखक हैं? हुमायूं नामा के, ठीक है, याद रखिएगा। भीमसेन इसके लेखक नहीं हैं, तो आपका आंसर सी हो जाएगा, सुमेलित नहीं है। बाकी तीनों सुमेलित हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है अनवार ए सुहाइली, ठीक है, ऊपर चर्चा कर चुके हैं। अनवार ए सादात या अनवार ए सुहाइली इस किस संस्कृत ग्रंथ का फारसी अनुवाद है? इस तरह से भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो किस संस्कृत ग्रंथ का फारसी अनुवाद है आपको ये पता होना चाहिए। हितोपदेश का, पंचतंत्र का, रामायण का या महाभारत का? तो आपका आंसर है पंचतंत्र का, ठीक है। और किसने किया है इस नाम से? अबुल फजल ने, ठीक है।
अबुल फजल द्वारा। Question number six, question number sixteen है, सुमेलित करना है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और कूट के माध्यम से उत्तर का चयन करना है, ठीक है। ताजुल मासिर, ताजुल मासिर किसके द्वारा लिखी गई है? ये हसन निजामी के द्वारा। और खजाइन उल फुतूह ये लिखी गई है अमीर खुसरो द्वारा, ठीक है। इसमें खा दे रखा है और इसमें भी खा है, ठीक है। खजाइन खुसरो मिलता जुलता है, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। अगला है तारीख़ मुबारक शाही, तो मुबारक शाही इसके हैं सरहिंदी, ठीक है। जब भी कोई नववर्ष होता है, न्यू ईयर होता है या कोई फेस्टिवल होता है, तो आप जो है अपने टीचर को, अपने सर को क्या करते हैं, मुबारकबाद देते हैं, ठीक है। तो मुबारक को सर से जोड़ दीजिए, इस तरह से याद रख सकते हैं। और अगला है फतवा ए जहाँदारी, तो फतवा ए जहाँदारी के लेखक हैं जियाउद्दीन बरनी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक लेखक को अकबर ने महापात्र की उपाधि दी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अकबर ने दी उपाधि महापात्र की, किसको दी ये आपको बताना है। नरहरि, नंददास, केशवदास या चिंतामणि, ठीक है। तो आपका आंसर है नरहरि को, ठीक है। नरहरि को महापात्र की उपाधि दी, ठीक है। हरि को महान से जोड़ सकते हैं, महा से जोड़ सकते हैं, हरि हमेशा महान होते हैं, ठीक है। तो महापात्र की उपाधि नरहरि को दी। क्वेश्चन नंबर एटीन है, कवि सुंदर दास को शाहजहां ने किस उपाधि से विभूषित किया? ठीक है, तो एक तो ये जान लीजिए कि सुंदर दास को उपाधि किसने दी, शाहजहां ने दी, ठीक है। कौन सी उपाधि दी ये आपको बताना है, ठीक है। इस तरह का प्रश्न प्रायः है जिस तरह इसके ऑप्शन दे रखे हैं अभ्यर्थियों से गलत हो जाता है, कंफ्यूज हो जाते हैं कि कवि राय है कि कवि पंडित है कि महाकवि है या महाकवि राय है, ठीक है। तो सुंदर दास को शाहजहां ने महाकवि राय की उपाधि दी थी, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, संस्कृत भाषा को संरक्षण प्रदान करने वाला प्रथम मुगल सम्राट कौन था? ठीक है, संस्कृत भाषा को, ठीक है, तो ये भी आप जान ही गए होंगे, उदार शासक अकबर, ठीक है, जिसे अकबर द ग्रेट कहा जाता है, ठीक है, संस्कृत भाषा को संरक्षण अकबर ने दिया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, यहाँ पर सुमेलित करना है आपको, ठीक है, सुमेलित करना है, ठीक है, सूची एक को सूची दो से और नीचे कोड के माध्यम से चयन करना। अकबर शाही श्रृंगार दर्पण, अकबर शाही श्रृंगार दर्पण, इसके लेखक हैं जैन पद्य सुंदर, ठीक है, इसको भी आप याद रख सकते हैं, श्रृंगार को जोड़ सकते हैं सुंदर से, ठीक है। जनरली श्रृंगार जो है किस लिए किया जाता है, सुंदरता के लिए किया जाता है, ठीक है, सुंदरता बढ़ सके। अगला है स्वदेश वृतांत संग्रह है, इसके लेखक हैं महेश ठाकुर, ठीक है।
अगला है हरि सौभाग्य, तो हरि सौभाग्य लिखा है देव विमल ने, ठीक है, और हरि को देव से जोड़ सकते हैं, ठीक है। और अगला है भानुचंद्र चरित्र, इस पुस्तक के लेखक हैं जैन सिद्धिचंद्र, ठीक है। इसमें देखिए चंद्र आया है और इसमें भी चंद्र आया है, ठीक है। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट है, महाभारत का फारसी अनुवाद किस नाम से हुआ, ठीक है। ये प्रश्न यूपी पीसीएस में आर ओ आर ओ में भी पूछा जा चुका है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे भी पूछा जा सकता है। तो महाभारत का फारसी अनुवाद हुआ है रज़मनामा से, ठीक है, याद रखिएगा, रज़मनामा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकंड देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? कालिया दमन, अबुल फजल, अथर्ववेद, बदायूनी, भागवत पुराण, फैजी, हरिवंश, मौलाना शेरी। तो एक तरफ आप देख रहे हैं पुस्तकें दे रखा है, दूसरी तरफ जो है ये अनुवादक हैं। तो कालिया दमन, इसमें आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। कालिया दमन अबुल फजल द्वारा अनुदित है, ये सुमेलित है। अथर्ववेद बदायूनी ये भी सुमेलित है। भागवत पुराण ये सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो आपका आंसर सी हो जाएगा। हरिवंश मौलाना शेरी ये सुमेलित है। तो भागवत पुराण का अनुवाद किया किसने है ये आपको पता होना चाहिए। तो इसका अनुवाद किया है टोडरमल ने, ठीक है, टोडरमल ने। नीचे हम सूची और पुस्तकों के लेखक में अनुवादक भी देखेंगे, कौन कौन सी पुस्तकें किसने अनुवाद की हैं इसको भी हम देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक अकबर का प्रथम जीवनीकार था? ये प्रश्न भी वेरी इंपॉर्टेंट है। अकबर का प्रथम जीवनीकार बदायूनी, निजामुद्दीन अहमद, खोंद मीर या बायजीद बयात। तो आपका आंसर है बायजीद बयात, ये अकबर का प्रथम जीवनीकार था, ठीक है। और याद रखिएगा ये खोंद मीर, खोंद मीर ने अकबर सॉरी हुमायूं की, हुमायूं की तुलना किससे की है? सिकंदर से की है, ठीक है। हुमायूं की तुलना सिकंदर से, ठीक है, किसने की? खोंद मीर ने की, ठीक है। और खोंद मीर ने पुस्तक लिखी थी, ऊपर बता चुके हैं, हुमायूं नामा, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा। हुमायूं के काल में हुमायूं नामा किसने लिखा? खोंद मीर ने लिखा। और अकबर के काल में हुमायूं नामा किसने लिखा था? गुलबदन बेगम ने, ठीक है, ये याद रखिएगा इस पॉइंट को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं, अकबर कालीन प्रथम भारतीय संस्कृत शब्दकोश का नाम क्या है? अकबर कालीन बहार आजम, चिराग हिदायत, फारसी प्रकाश या इनमें से कोई नहीं। तो अकबर काल में, अकबर के काल में भारतीय संस्कृत शब्दकोश, फारसी, यहाँ पे फारसी होना चाहिए था, मिस्टेक हो गई, फारसी संस्कृत, ठीक है।
तो उसका नाम है फारसी प्रकाश, ठीक है। फारसी संस्कृत शब्दकोश का नाम है फारसी प्रकाश, जो अकबर के काल का प्रथम शब्दकोश है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं। औरंगजेब के पत्रों का संकलन कहलाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तारीख औरंगजेब, मासिर आलमगीरी, फुतुहात आलमगीरी या रुक्कात आलमगीरी। तो आपका आंसर है रुक्कात आलमगीरी, ठीक है। इसमें जो रुक्का शब्द है इसका मतलब होता है कार्ड, मैरिज कार्ड, ठीक है, उसको रुक्का कहा जाता है पंजाबी भाषा में। और औरंगजेब के पत्रों का संकलन रुक्कात आलमगीरी है, ठीक है। औरंगजेब और सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह के मध्य में जो पत्रों का आदान प्रदान हुआ है उसे कहते हैं जफरनामा, ठीक है। औरंगजेब ने जो, सॉरी, गुरु गोविंद सिंह ने जो औरंगजेब को पत्र लिखे हैं, ठीक है, पत्रों का संकलन क्या कहलाता है? जफरनामा, याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सी एक पुस्तक दक्षिण भारत के इतिहास को जानने का स्रोत है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इनमें से कौन सी एक पुस्तक है जिससे हम दक्षिण भारत के इतिहास को जान सकते हैं मुगल काल में? नुस्खा दिल खुशा, फुतुहात आलमगीरी, बादशाहनामा या दबिस्तान मजाहिब, ठीक है। तो नुस्खा ए दिलकुशा में दक्षिण भारत के इतिहास को जानने का स्रोत है, ठीक है, नुस्खा ए दिलकुशा, याद रखिएगा। नुस्खा ए दिलकुशा इस पुस्तक को लिखा किसने है ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो भीमसेन, ठीक है, भीमसेन बस याद रख लीजिएगा, पूरा नाम है भीमसेन, भीमसेन कायस्थ बुरहानपुरी, ठीक है, ये बुरहानपुर के रहने वाले थे। तो भीमसेन ने नुस्खा ए दिलखुशा लिखी है जो दक्षिण भारत के इतिहास को जानने का स्रोत है। वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है भास्कराचार्य कृत लीलावती, ठीक है, भास्कराचार्य ने जो लीलावती लिखी है इसका फारसी अनुवाद किसने किया है, ठीक है, फैजी, अबुल फजल, दारा शिकोह या टोडरमल। तो आपका आंसर है फैजी, ठीक है। भास्कराचार्य की लीलावती का अनुवाद फारसी में फैजी ने किया है, ठीक है। और लीलावती जो है ये गणित की पुस्तक है, ठीक है। भास्कराचार्य आप जानते हैं गणितज्ञ थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं। निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने फारसी भाषा में आत्मकथा लिखी? फारसी भाषा में, ये प्रश्न भी वेरी इंपॉर्टेंट है। अकबर, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब, ठीक है। तो आपका आंसर है जहांगीर ने, ठीक है। जहांगीर ने फारसी भाषा में आत्मकथा लिखी है। उस पुस्तक का नाम क्या है ये कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का अरबी रूपांतरण कलीलाह बा दिमना है? ठीक है, कलीलाह बा दिमना पुस्तक का नाम है, किस पुस्तक का ये अरबी रूपांतरण है, अरबी भाषा में ये, ठीक है। महाभारत का, रामायण का, पंचतंत्र का या हितोपदेश का, ये आपको बताना है। तो याद रखिएगा ऊपर हम देखें पंचतंत्र का अनुवाद किसने किया है? अबुल फजल ने किया है। और एक अन्य आपने देखा किसने किया है? और यहाँ पर अरबी भाषा में जो अनुवाद हुआ है कलीलाह बादिमना, ये पंचतंत्र का अरबी अनुवाद है, ठीक है, याद रखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। अकबर के दीन इलाही का उल्लेख करने वाली पुस्तक दबिस्तान ए मजाहिब के लेखक कौन है? अकबर ने जो दीन इलाही धर्म चलाया था, इस पुस्तक पर चर्चा दबिस्तान ए मजाहिब में की गई है, ठीक है। इस पुस्तक के लेखक कौन है ये आपको बताना है। अबुल फजल, मोहसिन फानी बदायूनी या ख्वांद मीर, ठीक है। तो दबिस्तान ए मजाहिब पुस्तक के लेखक हैं मोहसिन फानी, ठीक है, याद रखिएगा मोहसिन फानी। ये थे थर्टी क्वेश्चन। इसके बाद हम पुस्तक और इनके लेखक इस पर एक नज़र डालेंगे, ठीक है, ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए और कुछ अन्य पुस्तकें हैं उनको भी आप देख सकें, ठीक है। तो सबसे पहले है बाबरनामा, ठीक है, बाबर ने लिखी। दीवान ये भी बाबर ने लिखी और मुबैयान ये भी बाबर ने लिखी। और याद रखिएगा ये तीनों पुस्तकें जो है तुर्की भाषा में लिखी गई हैं, ठीक है, तुर्की भाषा में। बाबर की पुस्तकों को छोड़ करके, बाबर के समय की पुस्तकों को छोड़ करके अन्य सभी पुस्तकें लगभग जो है फारसी भाषा में लिखी गई हैं, ठीक है। और मुगल काल की जो दरबारी भाषा थी, ऑफिशियल लैंग्वेज, वो भी फारसी ही थी बाबर को छोड़ करके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, सॉरी, आगे देखते हैं। कानून हुमायूनी, तो कानून हुमायूनी खोंद मीर ने लिखी है, ठीक है। तारीखी रशीदी, तारीख़ रशीदी ये लिखी है मिर्ज़ा हैदर दोगलत ने, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद आगे देखते हैं ताज किरातुल वाक़ियात, ये लिखी है जौहर आफ्ताबची ने, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद अगला है तज़किरा ए हुमायूं, ऊपर सुमेलित करने में हम देख चुके हैं बायजीद बयाद की पुस्तक है। इसके बाद अगला है तारीख़ अकबरी, तारीख़ अकबरी को लिखा है आरिफ कंधारी ने, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं हम तारीख़ अल्फ़ी, तारीख़ अल्फ़ी को लिखा है मुल्ला दाऊद ने, ठीक है। इसके बाद अकबरनामा है, इसको लिखा है अबुल फजल ने। इसके बाद आगे देखते हैं तबकात अकबरी, तो निज़ामुद्दीन अहमद हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आगे है मुंतखाबुल तवारिख, ये भी हम देख चुके हैं ऊपर, खफ़ी खान ने लिखा है, ठीक है। नुक्शा ये दिलखुशा, ये भीमसेन ने लिखा है, ठीक है, भीमसेन बुरहानपुरी ने। और आप देख चुके हैं ये दक्षिण भारत के इतिहास को जानने का स्रोत है, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं खुलासात उल तवारिख, तो ये सुजान राय भंडारी की पुस्तक है, ठीक है। एक बार सुमेलित करने के लिए पूछा जा चुका है यूपी पीसीएस में क्वेश्चन, सॉरी। अगला है मजम उल बहरीन, तो ये लिखा है दारा शिकोह ने, ठीक है।
इसके बाद अगला है फुतुहात आलमगीरी, तो ये ईश्वरदास की लिखी हुई है। बादशाह नामा अब्दुल हमीद लाहौरी ने लिखा है, ठीक है। इसके बाद आगे है शाहजहाँ नामा, तो ये इनायत खां की पुस्तक है, ठीक है, याद रखिएगा शाहजहाँ नामा, बादशाह नामा अब्दुल हमीद लाहौरी की है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सॉरी अगला है पुस्तक आलमगीर नामा, तो आलमगीर नामा मोहम्मद काजिम की है, ठीक है, मोहम्मद काजिम औरंगजेब के शासनकाल में, ठीक है। इसके बाद है चहार चमन, तो ये चंद्रभान की है और रस गंगाधर के पंडित जगन्नाथ हैं, ठीक है, जिन्होंने रस गंगाधर के अलावा गंगा लहरी पुस्तक भी लिखा है और चहार चमन चंद्रभान की पुस्तक है, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं रसिक प्रिया, रसिक प्रिया और रामचंद्रिका, इन दोनों पुस्तकों के लेखक केशव दास जी हैं, ठीक है। हिंदी साहित्य यदि आपने पढ़ा हो तो आपको पता होगा, ठीक है। इसके बाद हम आगे देखते हैं गंगा लहरी ऊपर देख चुके हैं पंडित जगन्नाथ और मिरातुल आशरीन, वेरी इंपॉर्टेंट है, मिरातुल आशरीन इसको लिखा है गेसूद राज ने। इसके बाद आगे हम देखेंगे पुस्तकें और उनके अनुवादक, ठीक है, एक नज़र हम फिर से डालेंगे पुस्तकें और उनके अनुवादक। तो रामायण किसने अनुवाद किया है इसका? बदायूनी ने किया है। अथर्ववेद का भी बदायूनी ने किया था, ठीक है, इन दोनों पुस्तकों का अनुवाद बदायूनी ने किया है, याद रखिएगा। अथर्ववेद का अनुवाद जो है सरहिंदी ने पूरा किया था, ठीक है। शुरुआत तो बदायूनी ने की लेकिन सरहिंदी ने इसे पूरा किया था, इस पॉइंट को याद रखिएगा। लीलावती फैजी, ठीक है, फैजी ने गणित की पुस्तक है और लीलावती के लेखक कौन है ऊपर आप देख चुके हैं भास्कराचार्य, ठीक है, भास्कराचार्य की पुस्तक है। राजतरंगिणी का अनुवाद किसने किया है? शाह मोहम्मद सहबादी ने किया है। और राजतरंगिणी से कश्मीर के इतिहास को जानने का, कश्मीर के इतिहास को हम जानते हैं, ठीक है, राजतरंगिणी से, ठीक है। और इसका अनुवाद किसने किया है? शाह मोहम्मद शहबादी। इसके बाद अगला है कालिया मर्दन, तो कालिया मर्दन अबुल फजल ने इसका ट्रांसलेशन किया है, ठीक है। इसके बाद अगला है नल दमयंती, तो नल दमयंती का अनुवाद जो है फैजी ने किया है, जबकि हरिवंश का मौलाना शेरी ने किया है, ठीक है। इसके बाद आगे है योग वशिष्ठ, योग वशिष्ठ का दारा शिकोह ने अनुवाद किया है और महाभारत का अनुवाद नकी खां, बदायूनी, अबुल फजल और फैजी इन्होंने किया है, ठीक है। इसके बाद आगे हम देखते हैं भागवत पुराण, तो भागवत पुराण का अनुवाद ऊपर हम देख चुके हैं टोडरमल ने किया है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद मुगल दरबार में आने वाले कुछ विदेशी यात्री और उनकी पुस्तकें भी देख लेते हैं, ठीक है। तो इसमें है travels in the Mughal empire, ठीक है, ये बर्नियर की पुस्तक है, ठीक है। द सिक्स्थ वॉयज, वॉयज का मतलब यात्रा होता है, छठवीं यात्रा, तो ये टेवर्नियर की पुस्तक है, ठीक है। और स्टोरियो दी मोगोर ये मनुची की पुस्तक है, इसे भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है।
तो ये थी मुगल कालीन पुस्तकें और उनके लेखक, साथ ही आपने अनुदित पुस्तकें और उनके अनुवादक भी देखा। इसी तरह से सल्तनत काल और मुगल काल पर हम टॉपिक वाइज एपिसोड लेकर के आते रहेंगे। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ठीक है? क्योंकि बेल आइकन को यदि प्रेस नहीं करेंगे तो आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा, ठीक है? जिससे आपको पता नहीं चल पाएगा कि कौन सी वीडियो अपलोड कर दी गई है। इस तरह से आप जो है इम्पोर्टेंट वीडियो को मिस कर सकते हैं। और साथ ही यदि ये एपिसोड आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.